है यह जाए वेल्कम बैक तो माई यूट्यूब चैनल कैसे यह आप लोग दो दिन से में वीडियो डालने पाए था बट अप मैं कॉंटिनूट डाला करूंगा और इस वीडियो में बात करने वाला हूं आपसे बैक के वर्काउट के बारे मैं आइनो सब लोगों को पता है कि बैक का वर्काउट कैसे करा जाता है आजकल सभी प्रोफेशनल हैं बट फिर भी मैं कुछ ऐसी टिप्स देना चाहूंगा जिससे आपकी बैक में बहुत अच्छा पंप आएगा मैंने आजकल के बिगैनर्स को देखा है कि वह वर्काउट करते हैं लेकिन फोकस नहीं करते हैं वामप पे या चिनफ पे या पुश अपस पे वह सिर्फ बेसिक एक्सराइजिस करते हैं देखिए अगर आप बैक का वर्काउट कर रहे हैं तो एक्सराइज स्टार्ट करने से पहले दस रैप के तीन सेट्स जरूर करें यानि कि तीस रैप चिनफ के जरूर करें जितना जादा आप वाइड पकड़ेंगे उतना अच्छा आपके बैक पे रिजल्ट मिलेगा और कोशिश करें कि पूरा रेंज ओफ मोशन हो आदा दूरा नहीं चिनफ करने के बाद आप केबल पुल डाउन से अपना वर्काउट स्टार्ट कर सकते ह जाद तर लोग एक्सराइज करते समय अपनी बैक की पोजिशन हमेशा खराब करते हैं उनकी बैक स्टेट ना होके हमेशा बैंड होती है इस एक्सराइज में आपके हाथ बिलकुल स्टेट नहीं होने चाहिए थोड़े से बैंड होने चाहिए उससे आपका रिंज ओफ लेट पूल डाउन इसमें जब आप नीचे की तरफ पूल करते हैं तो अपनी बैक को हमेशा स्कुईज करें मसल को टाइट करें उससे आपको बहुत अच्छा पंप मिलेगा अगर आप हैवी वेट कर रहे हैं तो आप पोशिश करें कि एक्सराइज करते समय आपकी बॉड लेट पूल डाउन करते हैं उसमें भी आपको आगे की तरफ ज्यादा नहीं जुकना है उसके बाद तीसरी एक्सराइज हमारी होने वाली है डंबल रो इस एक्सराइज को करते समय हमेशा आपकी बैक स्ट्रेट होनी चाहिए अगर आप थोड़ा सा भी बैंड रखेंगे वो आपकी लोवर बैक के लिए बिल्कुल भी ठीक नहीं है जब आप डंबल को पुल करते हो यानि खीशते हो तब आपको अपनी बैक को पूरी तरीके से स्क्वीज करना है उससे आपको बहुत अच्छा पंप मिलेगा बैक की एक्सराइज में हमेशा वेट उतना रखना जितनी आपकी बॉडी जेल सके है अगर आप ओवर वेट रख देंगे तो आपकी लोवर बैक पे स्ट्रेस आजाएगा फिलाल मैं वेट लूस पे चल रहा हूँ तो मैं तीन से चार एक्सराइज ही करता हूँ और उसमें में को बहुत अच्छा पंप आ जाता है अगर आप आप सिर्फ चार एक्सराइज भी करते हो ना और हैवी वेट नहीं करते हो लेकिन आपका पोस्चर सही है तो तब भी आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा आई होप आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी हो मैं अपना इंस्टाग्राम और स्नैप चैट की आ that thank you for watching